हेलो फ्रेंड्स, मैं शताब्दी और Shatabdi Daa Kitchen में मैं अपने सारे दोस्तों का स्वागत करती हूँ। और मेरे साथ मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। जो फ्रेंड्स नए हैं जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।
बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, पर खाने में बहुत टेस्टी है। ये है हरे चने के छोले। जैसे हम व्हाइट चने के बनाते हैं ना, उसी तरह से हरे चने भी पाए जाते हैं मार्केट में। आप लाइए और ये वाली रेसिपी जरूर बनाइए। इसमें ना मैंने प्याज और ना मैंने लहसुन डाला है, प्योर वेज है और कम मसालों से ही बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए चलते हैं किचन में। तो सबसे पहले मैंने जो है कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैंने जरा सा ऑयल डाला है, मतलब दो चम्मच छोटे चम्मच का, और एक चम्मच डाल दिया है साबुत वाला जीरा और आधा छोटा चम्मच डाला है मैंने हींग। इससे टेस्ट बढ़ जाता है। एक आलू को छोटे छोटे पीसेस में काटा था, इसको मैं डालती हूँ और गैस का फ्लेम थोड़ा कम करके इसको थोड़ी देर फ्राई कर लेती हूँ। बहुत ज्यादा फ्राई नहीं करना है, बस इसका कच्चापन जो है थोड़ा दूर कर लेना है। इससे सब्जी का जो टेस्ट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। अब मैंने देखिए पहले से ही एक इंच अदरक, दो हरी मिर्च, आधा टमाटर और एक, एक चम्मच जीरा लेकर पीस लिया था। इसको मैं इसमें ऐड करती हूँ। इसमें मैंने आज लहसुन और प्याज का यूज नहीं किया है, तभी मैंने इस मसाले को तैयार किया है। अब डालती हूँ मैं एक चम्मच भर के कोरिएंडर पाउडर, मतलब धनिए का पाउडर, और आधा छोटा चम्मच मैंने डाला है जीरा पाउडर, और थोड़ा सा मैंने इसमें गरम मसाला भी डाला है, जिससे इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा हो जाता है। सब्जी खाने में बहुत टेस्टी है फ्रेंड्स, इसलिए आप इस सब्जी को जरूर एक बार बनाकर तैयार कीजिएगा। अगर रेसिपी आपको अच्छी लग रही हो तो लाइक कमेंट्स जरूर कीजिएगा। मसाला जैसे ही भुनता है तो इसमें मैंने थोड़ा सा डाल दिया हल्दी और थोड़ा सा नमक भी इसमें मैं डाल देती हूँ। अब इसको भी मसाले के साथ अच्छे से भून लेना है। जो फ्रेंड्स आज मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो देखिए मसाले को इस तरह से अच्छे से भून लेना है कड़छी चलाते हुए, वरना कढ़ाई में ये चिपक सकता है। तो जैसे ही मसाला जो है थोड़ा सा फ्राई हो जाता है तो मैं इसमें डालूंगी तीन से चार चम्मच पानी, ताकि मसाले को और भी अच्छे से फ्राई कर लूं और मसाला जो है नीचे चिपक ना जाए। तो मसाले को बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो जैसे ही मसाला अच्छे से फ्राई हो जाता है तो इसमें मैं अब ऐड करूंगी चने, जिसे मैंने रात को ही पहले से ही एक कप भिगो के रखा था और मॉर्निंग में मैंने क्या किया था, इसको एक सीटी लगा ली थी, तो चने बिल्कुल उबलकर तैयार थे। अब मैंने इसमें चने जो है मैं इसमें डाल देती हूँ और इन मसाले के साथ अच्छे से जो है मैं इसको फ्राई करूंगी। आप देख रहे हैं ना रेसिपी कितनी इजी है और कितने कम मसालों से मैंने इसको बना के तैयार किया है, पर खाने में बहुत टेस्टी है। इससे आसान रेसिपी शायद आपने कभी देखी ही नहीं है। अच्छे से मसाले को फ्राई करना है ताकि इसमें से जो पानी पानी सा है वो बिल्कुल सूख सूख सा जाए।
कम इंग्रेडिएंट से जो है सब्जी जो है बहुत टेस्टी बनती है। ना लहसुन पड़ा है और ना प्याज। रोटी, सब्जी, चावल जिसके साथ भी आप खा सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी वन फोर्थ कप पानी और इसको थोड़ा सा मैं मिक्स करूंगी, क्योंकि इसको अब मैं थोड़ा ढक के पकाऊंगी ताकि जितने भी मसाले हैं उसका फ्लेवर आलू और चनों में आ जाए और ये अच्छे से सीज भी जाए। तो अब मैं इसको ढकूंगी गैस का फ्लेम कम करने के बाद। तो कम से कम सात से आठ मिनट ढक, ढकने के बाद अब देखिए एक बार बीच में जो है इसको चेक कर लेना है। तो एक बार मैं चेक कर लूंगी कि आलू जो है अच्छे से सीजे है कि नहीं, तो थोड़ा सा और ये सीजेगा। तो इसके लिए मैं अब एक बार कड़छी चलाकर फिर से इसको मैं पांच मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी। अब देखिए फाइव मिनट के बाद जब मैं ढक्कन खोलती हूँ तो चना बिल्कुल बनकर रेडी है। हरे चने की ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, आप एक बार जरूर बनाइएगा। जैसे मार्केट में मटर होते हैं ना, वैसे ही बनती है। तो देखिए फ्रेंड्स, रेसिपी बनकर बिल्कुल रेडी है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट्स जरूर कीजिएगा। ये देखिए एकदम मजेदार जो है सब्जी बनकर तैयार है। गैस ऑफ करती हूँ और सर्व कर लेती हूँ। गर्मा गर्म हरे मटर की जो चने हैं ये मैंने बहुत ही आसान तरीके से आज बताया है। जो फ्रेंड्स नए हैं जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई भी रेसिपी की वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। रेसिपी आपको कैसी लगी जरूर मुझे बताइएगा
और जरूर आप ट्राई कीजिएगा। आप बनाकर मुझे जरूर कमेंट्स में लिखिएगा कि आपको ये रेसिपीज कैसी लगी। जब तक आप नहीं बताएंगे तब तक मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोगों को ये मेरी रेसिपीज कैसी लगी।